हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनी मिश्रा स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel target with Soni में। देखिए, आज से मैं नीतियाँ एवं नियोजन का कार्यक्रम शुरू करने वाली हूँ, जो घटना चक्र की एक पत्रिका आई है उसके माध्यम से। ठीक है, देखिए वो पत्रिका आप लोगों के पास भी होगा, लेकिन समय कम होने के कारण या फिर और सारे सिलेबस होने के कारण हो सकता है आप लोग उसको ना दोहरा पाएँ। तो एक बार मैं उसको रिवीजन, जो मुख्य मुख्य इसमें से टॉपिक होगा नीतियाँ नियोजन, नियोजन से संबंधित, इसको हम दोहरा देंगे, क्योंकि देखिए इससे प्रश्न आते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, तो हम लोग इसको शुरू करते हैं। इसमें वही टॉपिक देखेंगे जो कि पीसीएस 2018 के लिए यूजफुल होगा। ठीक है, देखिए चूंकि इससे प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं, इसलिए इसमें क्या-क्या दिया हुआ है ये जान लीजिएगा। इसमें भारत में नियोजन है, कृषि एवं खाद्य सुरक्षा, रोजगार, विविध अवस्थापना, युवा शिक्षा एवं कौशल विकास, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण। ठीक है, इससे संबंधित है। तो जो जो मुख्य टॉपिक होगा इसको हम लोग कवर करेंगे। इधर भी देखिए ये सब चीजें हैं, तो इसका अगर हम इस एक बार रिवीजन करके जाएंगे तो ऐसा होगा कि एग्जाम में इस टाइप की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। इसमें पहला देखिए, इसमें दो ही टॉपिक को मैंने वो किया है, किसान संपदा योजना और दूसरा है आपका किसान संपदा योजना और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। ये देखिए दोनों प्रश्न ऐसे हैं जो कि मेंस में अगर टॉपिक पूछा जाता है तो वो भी इसमें कवर हो जाएगा। साथ ही साथ अगर पीसीएस में इससे संबंधित प्रश्न आते हैं 2018 के लिए तो वो भी सॉल्व होगा। देखिए ये मुख्य रूप से जो हमारा सिलेबस चलेगा वो UPPCS pre 2018 के साथ साथ Ro Aro का जो मेंस होने वाला है 25, 26, 27 नवंबर 2018 को, उसके लिए होगा। ठीक है, अन्य जो एग्जाम होंगे उसके लिए उपयोगी तो होगा, लेकिन मुख्य रूप से मैं टारगेट करूंगी जो इसमें पूछे जाते हैं प्रश्न वो UPPCS के लिए। तो आप लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेंगे तो जो वीडियो अपलोड होगी उसकी नोटिफिकेशन आपके पास जाएगी। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। देखिए इसमें क्या है कि किसान संपदा योजना भारत में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग की अपार संभावनाओं के दोहन हेतु प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 26 मई 2017 को असम राज्य के धेमाजी जिले में किसान संपदा योजना कब किया गया है ये ध्यान दीजिएगा कि 26 मई 2017 को। ठीक है, 26 मई 2017 को कहाँ से असम राज्य के धेमाजी जिले में किसान संपदा योजना का शुभारंभ किया गया है। किसान संपदा योजना में संपदा शब्द कृषि समुद्री प्रसंस्करण एवं कृषि प्रसंस्करण क्लस्टर के विकास हेतु योजना है। ठीक है, Sampada scheme for agro marine processing and development agro processing ये है क्लस्टर का संक्षिप्त रूप है। यहाँ पे संपदा का अर्थ बताया गया है, ये ध्यान दीजिएगा, इसको थोड़ा सा रिवीजन कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, हो सकता है संपदा का अर्थ पूछा जाए तो इसको आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा। ठीक है, देखिए, इसका संक्षिप्त रूप है, यह योजना वर्ष दो हज़ार सोलह से बीस की अवधि हेतु प्रभावी है। मतलब कि इस योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसान संपदा योजना की शुरुआत 26 मई 2017 को असम राज्य के धेमाजी ज़िले से प्रारंभ किया है, ठीक है? और यह योजना 16 से 20 तक प्रभावी रहेगी, मतलब इसका अपना लक्ष्य 2016 से 2020 तक रखा गया है। इसका उद्देश्य क्या है? देश में खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों के आधुनिकीकरण, आधुनिक आधार संरचना उपलब्ध करवाना, कृषि उत्पादों जैसे कि डेयरी, मत्स्य सहित मूल्यवर्धन को सुनिश्चित करना, प्रत्येक क्लस्टर हेतु कच्चे माल के सतत आपूर्ति हेतु एक श्रृंखला का निर्माण करना, उच्च क्षेत्र में नई प्रौद्योगिकी को प्रोत्साहन, प्रोत्साहित करना, सूक्ष्म एवं लघु इकाइयों की समस्याओं का समाधान करना समाधान करना, उत्पाद से लेकर उपभोक्ता तक को श्रृंखलाबद्ध करना, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, उत्पाद से लेकर के उपभोक्ता तक को इसमें सूचीबद्ध करना है, श्रृंखलाबद्ध करके जोड़ना प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना का लक्ष्य है, ठीक है। देखिए, इसका प्रमुख तथ्य इसमें जानने योग्य क्या बातें प्रश्न पूछे जा सकते हैं। छह हजार करोड़ रुपए के आवंटन से प्रारंभ हुई किसान संपदा योजना में कुल इकतीस सौ तीन हजार इकतीस सौ चार सौ करोड़ रुपए, ठीक है, का निवेश होने का अनुमान है। योजना से 20 लाख किसानों को लाभ प्राप्त होगा। योजना का क्रियान्वयन जो है खाद्य प्रसंस्करण प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा किया जाना है। तो देखिए, इसमें महत्वपूर्ण एक ये हो गया कि इस योजना का जो कौन सा मंत्रालय करेगा, तो याद रखिएगा कि योजना का प्रारंभ जो होगा खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय द्वारा किया जाना है, ठीक है, ये याद रख लीजिएगा। हो सकता है ये प्रश्न पूछा जाए तो इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और किसान संपदा योजना के तहत वर्तमान में चल रही योजनाओं का कार्यान्वयन किया जाएगा, जिसमें मेगा फूड पार्क, एक एक शीर्ष श्रृंखला एवं मूल्य संवर्धन आधारभूत संरचना, खाद्य सुरक्षा तथा गुणवत्ता आश्वासन और संरचना और मानव संसाधन एवं संस्थान, ठीक है, इसके अंदर इसमें समे, समेकित किया जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इसका विश्लेषण जान लीजिए। खाद्य प्रसंस्करण खाद्य प्रसंस्करण उद्योग किसानों की आय में वृद्धि हेतु अनिवार्य है। खाद्य प्रसंस्करण से जहां किसानों को उनके उपज का उचित मूल्य मिल जाता है, वहीं फसल की बर्बादी की समस्या भी जाती रहती है। मतलब इसका विश्लेषण जान लीजिएगा कि खाद्य प्रसंस्करण उद्योग किसानों की आय में वृद्धि के लिए अनिवार्य है। खाद्य प्रसंस्करण से जहां किसानों की उनकी उपज का उचित मूल्य मिलता है, वहीं फसल की बर्बादी की जो समस्या होती है उससे भी निजात मिलता है। इसके अतिरिक्त रोजगार सृजन की दृष्टि से भी खाद्य प्रसंस्करण उद्योग महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, ये समाप्त हो गया खाद्य प्रसंस्करण योजना जो प्रारंभ किया गया है। पहले इसका मुख्य तथ्य जान लीजिए। 26 मई 2017 को असम राज्य के धेमाजी जिले से किसान संपदा सॉरी किसान संपदा योजना की शुरुआत 26 मई 2017 को किसान संपदा योजना का शुभारंभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम राज्य के धेमाजी ज़िले से किया है। इसमें संपदा, कृषि समुद्रीय प्रसंस्करण एवं कृषि प्रसंस्करण क्लस्टर के विकास के लिए योजना है। इसका उद्देश्य है 2016 से 20 की अवधि तक अपने लक्ष्य को प्राप्त करना। ठीक है, इसका उद्देश्य अन्य अन्य उद्देश्य इसको जान लीजिएगा। इसमें सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य ये है कि इसका क्या है कि इसमें कृषि उत्पाद, डेयरी, मत्स्य सही सम्मिलित इसको किया गया है। साथ ही साथ इस क्षेत्र में नई प्रौद्योगिकी को प्रोत्साहन मिलेगा। सूक्ष्म एवं लघु इकाइयों की समस्या का समाधान होगा। उत्पाद से लेकर उपभोक्ता उपभोक्ता तक को इसमें श्रृंखलाबद्ध किया गया है। और देखिए कि इसमें मुख्य तथ्य जान लीजिएगा। महत्वपूर्ण है कि इसमें 20 लाख किसानों को लाभ होगा। साथ ही साथ ये योजना किस मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित की जा रही है? तो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा की जा रही है, ये याद रख लीजिएगा। ठीक है, ये महत्वपूर्ण तथ्य इसको याद रखने के। नेक्स्ट देखिए फसल, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना P M F B Y, इसको हिंदी में है P M F B Y, तो यहाँ प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। देखिए इसमें देखिए प्रधान कृषि क्षेत्र अनिश्चित भरा हुआ है। कृषि यहाँ कहा जा रहा है कि कृषि क्षेत्र अनिश्चितताओं से भरा है और मौसमी दशाओं में परिवर्तन इसे काफी हद तक प्रभावित करता है। इसी अनिश्चितता के दृष्टिकोण से किसानों के संरक्षण हेतु भारत सरकार द्वारा 1999 में राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना national agriculture insurance scheme N A I S की शुरुआत की गई है। कब किया गया? 1999 राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना की शुरुआत की गई है। ये महत्वपूर्ण तथ्य है, इसको याद रखिएगा प्रीलिम के पॉइंट ऑफ व्यू से शुरुआत की गई, जिसे वर्ष 2010 में परिवर्तित कर संशोधित राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना M A M N A I S नाम दे दिया गया है। संशोधित राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना 2010 में कर दिया गया। ठीक है, शुरुआत में इसके शुरुआत हुई थी प्रधानमंत्री कृषि बीमा योजना, फसल बीमा योजना, जिसकी शुरुआत 1999 में की गई थी, लेकिन इसके 2010 में नाम को परिवर्तित करके संशोधित राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना कर दिया गया। इन योजनाओं के माध्यम से प्राकृतिक आपदाओं आदि की स्थिति में फसल के नष्ट होने पर किसानों को होने वाले नुकसान की क्षतिपूर्ति हेतु फसल बीमा की व्यवस्था की गई है। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है कि जो मान लीजिए कि अगर प्राकृतिक आपदाओं से फसलों को हानि होती है, इसके लिए किसानों को जो नुकसान होगा उसकी क्षतिपूर्ति इस बीमा की योजना के माध्यम से प्रदान किया जाएगा। इन प्रयासों के बावजूद भी मात्र 23% किसानों को ही बीमा से आच्छादित किया जा सका है। मतलब इतनी प्रयास करने के बावजूद भी इस पे सभी किसान जो कृषि कार्य में संलिप्त हैं और जिसको इस प्रकार से क्षतिपूर्ति नहीं मिल पाती है वो इससे लाभान्वित नहीं हो पाए। मात्र पूरे भारत के 23% किसान ही इससे जुड़ पाए। इसी पृष्ठभूमि में सुधार कृषि बीमा योजना में सुधार कर इसे और व्यावहारिक बनाते हुए राज्य सरकार द्वारा 23 जनवरी 2016 को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, मतलब इसको और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए, लोगों तक और जानकारी प्रदान करने के लिए इसको और बदला गया और इसका नाम बदल के कर दिया गया प्रधानमंत्री किसी प्रधानमंत्री किसी फसल बीमा योजना 23 जनवरी 2016 को किया गया। ठीक है, के माध्यम, योजना के माध्यम से इस प्रीमियम दरों पर भी सभी किसानों को सभी प्रकार सामान्य तथा वाणिज्यिक फसलों पर भी बीमा इसमें प्रदान किया जाना शुरू हो गया। तो देखिए, याद रखने योग्य बात है कि यहाँ पे तेईस प्रति जो प्रधानमंत्री कृषि बीमा योजना, फसल बीमा योजना थी, इसकी शुरुआत की गई, लेकिन इससे पूरे भारत के जो किसान थे इसका लाभ नहीं प्राप्त कर पा रहे थे या फिर जागरूक नहीं हो पाए, मात्र तेईस प्रतिशत ही जुड़ सके थे। इसको और व्यवहारिक रूप प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री ये राज्य सरकार ने क्या किया, तेईस जनवरी दो हज़ार सोलह को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना इसका नाम घोषित कर दिया। इस योजना के माध्यम से कम प्रीमियम दरों में सभी किसानों को सभी प्रकार, चाहे वो सामान्य हो या वाणिज्यिक हो, की फसलों पर इसका बीमा प्रदान किया जाने लगा। इसका उद्देश्य क्या है, देखिए उद्देश्य जान लीजिएगा। प्राकृतिक आपदाओं, कीटों एवं बीमारियों के परिणाम स्वरूप फसलों की क्षति की स्थिति में किसानों को वित्तीय सहयोग प्रदान करना, किसानों की कृषि में निरंतरता सुनिश्चित करने हेतु उनकी आय में स्थायित्व लाना, किसानों को उन्नत एवं आधुनिक कृषि विधियों को अपनाने हेतु प्रेरित करना, साथ ही साथ कृषि क्षेत्र में साख प्रवाह को सुनिश्चित करना। देखिए अगर ऐसा आ जाता है तो याद रखिएगा, कृषि क्षेत्र में साख प्रवाह को सुनिश्चित करना, किसानों को उन्नत एवं आधुनिक कृषि विधियों को अपनाने के लिए प्रेरित करना, किसानों की कृषि में निरंतरता सुनिश्चित करने के लिए उनकी आय में स्थायित्व लाना, साथ आ, साथ ही प्रत्येक यहाँ पे हो जाएगा प्राकृतिक आपदाओं, कीटों, बीमारियों के परिणाम स्वरूप फसलों की क्षति की स्थिति में किसानों को वित्तीय सहयोग प्रदान करना। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इसमें कवरेज क्या हो, फसल कवरेज कौन कौन से किए जाएँगे, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। किन किन फसलों को दिया जाएगा इसमें वो बीमा। खाद्यान्न फसलें जैसे मोटे अनाज और यहाँ पे अनाज, मोटे अनाज और दाल को हो जाएगा, तिलहन और वार्षिक वाणिज्यिक बागवानी एवं फसलें हैं। ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है, इसको भी याद रख लीजिएगा, कभी भी इसको जोड़ करके पूछा जाता है कि निम्न में से किसको प्रधानमंत्री कृषि बीमा योजना में सम्मिलित नहीं किया गया है या किया गया है, तो मोटे अनाज है, अनाज और दाल हो जाएगा, तिलहन और साथ ही साथ वार्षिक वाणिज्यिक बागवानी एवं फसलें। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, जोखिम कवरेज क्या है? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में जोखिम को विस्तृत रूप से देखा गया है। इसके तहत जोखिम में फसल क्षति, बुआई में अवरोध, फसलोपरांत क्षति तथा क्षेत्रीय आपदाओं को सम्मिलित किया गया है। आगजनी, तूफान, बाढ़, भूस्खलन, सूखा, कीटाणुओं तथा बीमारियों के कारण होने वाली फसल क्षति की स्थिति में किसानों को भुगतान करना, विपरीत मौसम स्थितियों के कारण बुआई न हो पाने पर किसानों को बीमा राशि का भुगतान करना, साथ ही साथ फसल कटने के पश्चात चौदह दिन तक खेत में रहने की स्थिति में किसी आपदा के कारण हुई हानि की स्थिति में भुगतान करना। ये भी महत्वपूर्ण है कि अगर फसल कटती है तो लगभग कितने दिन तक अगर वो खेत में रहती है, कोई प्राकृतिक आपदा आ जाती है तो उसको वो उस लाभ के उसमें आ जाएगा, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लाभ के उसमें आएगा तो फोर्टीन डेज। याद रखिएगा, फसल कटने के पश्चात चौदह दिन तक खेत में रहने की स्थिति में किसी आपदा के कारण हुई हानि की स्थिति में इसमें भुगतान किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है स्थानीय आपदाओं की स्थिति में यूनिट आधारित आकलन के बजाय व्यक्ति आधारित आकलन पर भुगतान किया जाएगा। मतलब अगर स्थानीय आपदाओं की कोई किसी उस होती है तो जो यूनिट पूरा पूरा एक वो बनाया गया आकलन किया गया है कि यूनिट के आधार पर दिया जाए कि न दे करके व्यक्ति आधारित यहाँ पे आकलन किया जाएगा किसको कितनी क्षति हुई है, उसके आधार पर लोगों को इस, इसके तहत जोड़ा जाएगा। ठीक है, मतलब उनको राशि प्रदान की जाएगी। मुख्य तथ्य जान लीजिएगा इसमें। और यह योजना खरीफ वर्ष 2016 से लागू कर दी गई। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि यह योजना किस कब से लागू हुई है? खरीफ वर्ष से लागू हुई है। ठीक है, दूसरी चीज ये जानिएगा कि ये यह योजना एक देश एक योजना के आधार पर लागू की जाएगी। ये पूछा जा सकता है इसका क्या है, तो एक देश एक योजना के आधार पर लागू की जाएगी। मतलब एक पूरे देश में जितने भी किसान हैं और जितनी फसलें हैं सबको इसमें सम्मिलित किया जाएगा। ठीक है, एक देश एक योजना के आधार पर कार्य करेगी। इसमें किसानों द्वारा देय प्रीमियम राशि को अत्यधिक कम कर दिया गया है। जो किसानों को इसमें प्रीमियम राशि देनी है बहुत कम कर दिया गया, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा किसान इससे जुड़ेंगे। ठीक है, और इससे उनको लाभ भी प्राप्त होगा। नई योजना में सरकार द्वारा दिए जाने वाले अधिकतम भुगतान की सीमा जो है कैप को भी समाप्त कर दिया गया है। इसमें बीमा की पूरी प्रीमियम राशि जमा होगी तथा किसानों को पूरी दावा राशि प्राप्त होगी। याद रखिएगा, जो नई किसान बीमा योजना है, नई योजना में सरकार द्वारा दिए जाने वाले अधिकतम भुगतान की सीमा जो है को समाप्त कर दिया गया। इसमें बीमा की पूरी प्रीमियम राशि जमा होगी तथा किसानों को पूरी दावा राशि भी प्राप्त होगी। प्रस्तुत योजना के अंतर्गत अधिसूचित क्षेत्र में अनुसूचित फसलें उगाने वाले सभी किसान ऋणी व गैर ऋणी फसल बीमा के पात्र होंगे। याद रखिएगा, प्रस्तुत योजना के अंतर्गत इसमें जो नई योजना है उसके अंतर्गत अधिसूचित क्षेत्र में यदि अधिसूचित फसलें उगाने वाले सभी किसान फसल बीमा के पात्र होंगे। जिन किसानों ने ऋण लिया है उनके लिए अनिवार्य, जबकि अन्य हेतु ये स्वैच्छिक होगा। इससे जुड़ने के लिए जिन किसानों के लिए जिनने वो ऋण लिया है, ऋण लेकर के इस फसल को बोया है, उनको अनिवार्य रूप से इसका लाभ मिलेगा, जबकि अन्य किसान को स्वैच्छिक रूप से इसका लाभ प्रदान किया जाएगा। योजना का कार्यान्वयन कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के कृषि सहकारिता एवं किसान कल्याण विभाग द्वारा संबंधित राज्य, संबंधित एजेंसियों, निर्देशन एवं नियंत्रण में चयनित बीमा कंपनियों द्वारा मल्टी एजेंसी ढांचे के माध्यम से किया जाएगा। याद रखिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण है कि इस योजना का कार्यान्वयन किसके माध्यम से होगा? कृषि एवं कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के कृषि सहकारिता एवं किसान कल्याण विभाग द्वारा संबंधित राज्य की संबंधित एजेंसियों के निर्देशन एवं नियंत्रण में चयनित बीमा कंपनी, जो बीमा कंपनी चयनित की जाएगी उसके द्वारा मल्टी एजेंसी ढांचे के माध्यम से किया जाएगा। फसल फस, फसल की बीमा हेतु भारतीय कृषि बीमा कंपनी एआईसी के अतिरिक्त अनेक निजी क्षेत्र की कंपनियों को भी इसमें शामिल किया गया है। फसल की बीमा के लिए क्या किया गया है? भारतीय कृषि बीमा कंपनी पहले से कार्यरत है, उसके अतिरिक्त अनेक और निजी क्षेत्र की कंपनियों को इसमें शामिल किया गया है। ठीक है, योजना में तकनीकी के प्रयोग द्वारा सटीक एवं तीव्र आकलन तथा त्वरित भुगतान पर जोर दिया गया है। योजना के तहत लगभग एक सौ चौरानवे दशमलव चालीस मिलियन हेक्टेयर फसलें फसली रकबे की बीमा दायरे में आने का अनुमान है। वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस के बजट में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए तेरह हजार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, जो वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह के बजट आवंटन जो नौ हजार करोड़ रुपए से लगभग चौवालीस प्रतिशत अधिक है। ये याद कर लीजिए प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में 2018-19 के लिए बजट में जो घोषणा की गई उसमें कितने का है, तो कितना है, तो ये याद रखिएगा तेरह हजार करोड़ रुपए है। या फिर यह पूछा जाता है कि दो हज़ार सत्रह अठारह के बजट से कितना अधिक है, तो ये नौ हजार करोड़ रुपए अधिक है। लगभग अगर परसेंट में पूछा जाता है तो आप बता सकते हैं चौवालीस प्रतिशत अधिक है। ठीक है, अब विश्लेषण जान लीजिएगा कि पचपन प्रतिशत आबादी की आजीविका के प्रमुख स्रोत कृषि में जोखिम एवं अनिश्चितता के दृष्टिगत किसानों के संरक्षण तथा उन्हें कृषि कार्य में बनाए रखने हेतु संकल्पित प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना अनेक मायने में अपने प्रति पूर्ववर्ती फसल बीमा योजनाओं से श्रेष्ठ है। जहां एक ओर यह योजना कृषि में नवप्रवर्तन तथा तकनीकी के समावेश की दृष्टि रखती है, वहीं दूसरी ओर इस योजना में जोखिमों को विस्तारित किया गया है। इसके अतिरिक्त जोखिमों के आकलन प्राविधि में भी सुधार किया गया है।
जिससे कि किसानों का हित अधिकतम हो सके। योजना की एक और विशेषता है जिसके तहत जोखिम आकलन में तकनीकी का प्रयोग किया जाएगा, इसे और भी दक्ष एवं प्रभावी बनाती है। टेक्नोलॉजी का प्रयोग के माध्यम से इसको चूंकि ये सॉर्ट आउट किया जाएगा, इसलिए इस योजना को और ज़्यादा प्रभावशाली कर दिया है पूर्व की योजनाओं से। समग्रता से देखने पर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना प्रत्येक नजरिए किसान हितैषी नजर आती है। ठीक है, ठीक है दोस्तों, ये समाप्त होता है ये हमारा प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। और इससे जो एक दूसरी योजना, हमने दो योजनाएं आज पढ़ी जो कि देखिए आपको खुद लगा लग रहा होगा, किसान संपदा योजना और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। दोनों योजनाएं बहुत महत्वपूर्ण है, इसको याद कर लीजिएगा, चाहे वो मेंस में लिखने के लिए आता है या प्री में लिखने के लिए आता है, आप या प्री का प्रश्न आ जाता है तो दोनों ही आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, देखिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो जो अपलोड होगी उसकी नोटिफिकेशन आपके पास जाएगी। और चूंकि हम लोग पीसीएस के लिए पढ़ रहे हैं, प्री कम मेंस के लिए, तो इससे आप लोग जुड़ जाएंगे और आराम से इसको भी पढ़ते रहेंगे। चूंकि देखिए वीडियो तो अब यूट्यूब चैनल है, इस पर बहुत सारे लोग पढ़ा रहे हैं, बहुत सारे एजुकेटर्स हैं, लेकिन आपको अगर सिलेक्शन लेना है तो कम समय में किस तरीके से स्ट्रेटजी बना के पढ़ाई करनी है वो इसी प्रकार से होगा कि क्या क्या पढ़ा जाए जिससे कि अभी हमारा माइनस मार्किंग के साथ कोई चीज़ें मिसलेनियस जो छूट रहा है वो छूटे ना और हमारा सिलेक्शन हो जाए। ठीक है, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।